तो दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम आपके लिए noun का अगला टॉपिक gender लेकर आए हैं। आज हम जानेंगे कि ना इंग्लिश में gender कितने टाइप के होते हैं, कौन से noun को किस gender में रखा जाता है, उसका masculine है या feminine है या common gender है या फिर वो neuter gender है। तो आज हम इन सारी चीज़ों के बारे में अपने इस video में जानने वाले हैं। तो आइए हम आज आपको लिए चलते हैं हमारे स्क्रीन की तरफ। शुरू करते हैं हम आज का gender. Noun हम पढ़ रहे हैं, noun के ही अंदर gender आएगा क्योंकि हर एक noun का एक पर्टिकुलर gender होता है। हर एक noun को एक gender में हम डिफाइन करते हैं। तो gender यानी लिंग, जो ये बताता है कि वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, यानी पुरुष है यानी मेल है या फिर फीमेल है, वो ये चीज़ बताता है। तो आज हम gender के बारे में जानने वाले हैं। तो gender क्या चीज़ है, gender क्या होता है? The noun which denotes male और female sex is called gender. यानी ऐसा noun जो किसी चीज़ का या किसी व्यक्ति का या किसी वस्तु का मेल और फीमेल लिंग को डिनोट करता हो, उसको बताता हो, उसी को gender कहते हैं। यानी वो उसको कैटेगराइज करता है कि वो मेल है या फीमेल है या फिर अदर gender है। यही चीज़ जो है gender कहलाती है। अब gender जो है वो इंग्लिश में चार टाइप के हैं। There are four types of gender in English noun. Noun में अंग्रेजी में चार टाइप के gender होते हैं। पहला gender masculine gender होता है। कौन सा gender है? Masculine यानी पुल्लिंग, यानी पुरुष, यानी मेल। दूसरा gender feminine gender होता है, यानी स्त्रीलिंग, यानी फीमेल। और तीसरा और चौथा gender, तीसरा gender ऐसा gender होता है common gender, जिसके अंदर noun जो है वो सिर्फ और सिर्फ ये तो बताता है कि वो कोई लिविंग थिंग है या कोई लिविंग पर्सन है, बट वो ये नहीं बताता है कि वो कौन से gender में है, यानी उसका लिंग, उनका उसका सेक्स क्या है, मेल है या फीमेल है, ये बात उसमें क्लियर स्पष्ट नहीं होती है। ऐसे noun जो होते हैं वो common gender कहलाते हैं। ऐसे noun कौन से gender में रखे जाएंगे? Common gender में रखे जाएंगे। ऐसे ही बात करते हैं neuter gender की। Neuter gender क्या है? Neuter gender मतलब ऐसी चीज़ों के noun या ऐसे noun या ऐसी चीज़ों के नाम जो कि नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं या फिर कोई भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट कह सकते हैं हम, या कोई थिंग विद लाइफ, जैसे ट्रीज वगैरह होते हैं, उनमें लाइफ तो होती है बट एज ए थिंग है, वो कोई चलने का मूवमेंट का काम नहीं करते हैं या बोलने का काम नहीं करते मतलब कि जानवरों से और मनुष्यों से जो अलग एक प्रजाति, एक लिविंग थिंग है, जिसको हम ट्रीज, प्लांट्स ये सब कहते हैं, वो neuter gender में आती हैं। इसके अलावा जितनी भी ऐसी चीज़ें जिन्हें हम, जिनके अंदर कोई जान नहीं होती है, जो इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स होते हैं, इनएनिमेट ऑब्जेक्ट यानी नॉन लिविंग थिंग्स जितनी भी हैं या नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट जितने भी हैं, वो सारे neuter gender में आते हैं। तो masculine को feminine में कैसे चेंज करते हैं, इसके कुछ जेंडर्स मैं आपके सामने अभी बोलता हूं, तो आप कुछ तो देखिए, उसके बाद हम कुछ रूल्स भी आपको बताएंगे कि कौन-कौन से ऐसे noun हैं जिनको किस वजह से, किस कारण से उन्हें मेल gender में या फीमेल gender में उनको रखा जाता है, यानी masculine gender में या feminine gender में उनको हम क्यों काउंट करते हैं। इसके कुछ रीजन हैं, कुछ रूल्स हैं जो हम आपको अभी शेयर करेंगे आगे video में, आगे ये सारी चीज़ें आने वाली हैं। तो एक बार हम आगे बढ़ें उससे पहले फिर वही रोज़ का रूटीन हमारा वो हम कर लेते हैं। एक अपील आप लोगों से, जो भी आ रहे हैं चैनल पर वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आपके लिए बनाकर लाने के लिए और मोटिवेट होते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक gender. Masculine gender क्या है? Masculine gender, masculine gender, the noun which denotes male sex is called masculine gender. For example boy है, फादर है, ब्रदर है, एटसेट्रा, अंकल है। इसी तरह से feminine gender, feminine gender की बात करें तो जैसे the noun, इसकी परिभाषा, इसकी डेफिनेशन हो जाएगी the noun which denotes, the noun which denotes female sex is called feminine gender. यानी ऐसा noun जो फीमेल यानी मादा लिंग को दर्शाता है, स्त्री लिंग को दर्शाता है, उसे क्या कहते हैं? स्त्रीलिंग यानी feminine gender कहते हैं। इंग्लिश में उसको क्या कहा जाता है? Feminine gender कहा जाता है। यानी इंग्लिश में उसके लिए क्या नाम है? Feminine. जैसे स्त्रीलिंग हम हिंदी में बोलते हैं तो उसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे? उसे बोलेंगे feminine gender. ऐसे ही हिंदी में हम पुल्लिंग कहते हैं तो उसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? Masculine gender. तो ऐसी ही बात करते हैं हम आगे common gender की। तो common gender क्या होगा, आइए देखते हैं। Common gender क्या है? Common gender, the noun which does not denote any sex. The down, uh, the noun which does not denote any sex but only indicates a living thing, यानी ऐसा noun जो किसी लिंग को, किसी सेक्स को डिनोट नहीं करता है, केवल और केवल लिविंग थिंग के बारे में बताता है, that is called common gender. वो noun क्या होगा? वो noun होगा Common gender. समझ रहे हैं आप? ऐसे ही इसके अंदर एग्जांपल देख सकते हैं हम, Common gender क्या है, जैसे doctor, this word does not show any sex, ये शब्द कोई ऐसा लिंग जो है वो दर्शा नहीं रहा है। ऐसे ही टीचर, टीचर वर्ड से ये पता नहीं चलता है कि वो औरत है या पुरुष है, महिला है या पुरुष है, वुमेन है या मैन है, नहीं पता चलता है। तो टीचर, डॉक्टर, इंजीनियर, इसी तरह से और भी बहुत सारे ऐसे gender आपको, noun आपको मिलेंगे। बहुत सारे ऐसे noun हैं जो Common gender में आते हैं, जैसे फ्रेंड, जैसे एनिमी कह सकते हैं। ऐसे ही और भी बहुत सारे gender हैं। तो ये था Common gender. फिर बात करते हैं neuter gender की। अब neuter gender का थोड़ा मैं आपको अभी बता चुका, फिर से देख लीजिए neuter gender क्या है। तो neuter gender क्या है? The noun which denotes a non living object और thing with life is called neuter gender. यानी ऐसे चीजें, ऐसे noun या ऐसी चीजों के नाम जो नॉन लिविंग हैं, या फिर ऐसी चीजों के नाम जो लिविंग तो हैं but they can not move, walk, run और they can not speak, that kind of things are like plants, trees, ऐसी चीजें जो होती हैं ये सब क्या हैं? neuter gender हैं। ये कौन से gender में आएंगे? neuter gender में आएंगे। बट फिर भी बहुत सारी ऐसी चीजें आपको मिलने वाली हैं, आगे हम रूल्स के माध्यम से इनमें जानेंगे। ये जो neuter gender में आ रही हैं या ये जो Common gender में जो चीजें आ रही हैं, इनके लिए भी कहीं-कहीं masculine और feminine gender में इनको शामिल करते हैं। तो कौन-कौन सी चीजों के नाम ऐसे, जैसे नॉन लिविंग थिंग की बात करें तो मून या अर्थ, सन, ये सब क्या है? neuter gender है। लेकिन neuter gender होने के बावजूद भी इनको मेल और फीमेल कैटेगराइज किया जाता है, यानी masculine और feminine gender के अंदर इनको शामिल किया जाता है। इसके लिए कुछ रूल्स हैं, तो वो सारे रूल्स भी हम धीरे-धीरे एक-एक करके जानने वाले हैं। उससे पहले मैं आपके सामने स्क्रीन पर एक लंबी सी तालिका आपके सामने रख रहा हूं, जिसमें आप देख लें कि कौन से noun का मेल gender क्या होता है और कौन से noun का फीमेल gender क्या होता है। यानी व्यक्ति से हम शुरुआत करें तो जैसे लड़का, बॉय, इसका फीमेल gender क्या है, यानी ये मेल gender है। बॉय क्या है? एक मेल gender है। इसका फीमेल gender क्या होगा? इसका फीमेल gender होगा गर्ल, बॉय का गर्ल, ऐसे ही मैन का वुमेन, ऐसे ही अंकल आंट, ऐसे ही डॉग बिच, ऐसे ही और भी जैसे लॉयन लॉयनेस, एक्टर एक्ट्रेस, समझ रहे हैं आप? इस तरह से बहुत सारे आपको मैं भी एग्जाम्पल के तौर पर आपके सामने स्क्रीन पर रखूंगा, आप उन्हें नोट कर लें, उनको देख लें, एक एक करके मैं आपको उनको आपके सामने बोलते भी जाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा जो हमारा masculine gender है, कौन से masculine gender का feminine gender क्या होता है, आज हम इस video में केवल शायद इतनी ही चीज़ें जान पाएं, क्योंकि वरना video शायद लंबा हो जाएगा। तो इसके जो gender के रूल्स वाला जो पार्ट है वो हम नेक्स्ट video में कवर करने की कोशिश करेंगे। इसी के इस video को हम दो पार्ट में आपके सामने लेकर आएंगे। पहला पार्ट जो है उसमें केवल आज हमने आपको इंट्रोडक्शन दिया, gender क्या है, कितने टाइप के हैं, और masculine gender का feminine gender क्या है, यानी जितने masculine gender हैं उनके feminine gender क्या होते हैं, ये हम आज के इस video में जानने वाले हैं। इससे ज़्यादा इस video में नहीं आ पाएगा, तो आप जो है इस video को देखते रहिए। अभी आपके सामने स्क्रीन पर बहुत सारे gender होंगे जिन्हें मैं आपके सामने प्रोनाउंस करूंगा और एक एक वर्ड आपके सामने मैं उसको बोलकर उसका उच्चारण सहित उसके मीनिंग सहित आपको उस gender का फीमेल gender और फीमेल का मेल gender, यानी masculine का feminine और feminine का masculine gender हमें आपके सामने बताऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं, स्क्रीन पे चलिए। तो हम बात करते हैं आज का हमारा जो टॉपिक चल रहा है noun एंड the gender, इसके अंदर पहला हम लिस्ट एक साइड आप देखेंगे वो masculine gender masculine वर्ड्स की है। दूसरी लिस्ट जो आपके सामने साइड में उसके एक कॉलम में हम masculine gender आ रहे हैं, दूसरे कॉलम के अंदर feminine वर्ड्स आ रहे हैं। तो masculine वर्ड्स और feminine वर्ड्स, तो जैसे नेव्यू है, N E P H E W nephew यानी भतीजा, इसका feminine gender या इसका feminine वर्ड क्या होगा, नीस। यानी नेव्यू लड़का है तो उसे नेव्यू कहा जाता है, लड़की है तो उसे नीस कहा जाता है, यानी भतीजा नेव्यू कहलाता है और भतीजी नीस कहलाती है। ऐसे ही पति को हस्बैंड और पत्नी को वाइफ कहा जाता है, यानी हस्बैंड का feminine gender वाइफ हो गया, मैन का वुमेन यानी मैन पुरुष, वुमेन स्त्री, uncle aunt, brother, sister, son, daughter, sir, madam, bachelor, bachelor यानी कुंवारा, कुंवारा लड़का, और इसका feminine gender होगा मेड और स्पिंस्टर। यानी बैचलर के दो feminine gender होते हैं, बैचलर का feminine gender या बैचलर का फीमेल gender जो है वो मेड भी होता है और स्पिंस्टर भी होता है। मेड यानी भी कुंवारी लड़की या स्पिंस्टर यानी भी कुंवारी लड़की होता है।
वैसे मेड यानी नौकरानी भी होता है, बट यहाँ पे हम Gender की बात कर रहे हैं। बुल यानी बैल, और बुल का feminine gender क्या है? काउ। कॉक का हैन। ऐसे ही बोर यानी सुअर, जिसको बोर कहते हैं, जंगली सुअर होता है, इसका feminine gender होता है सौ, एस ओ डब्ल्यू सौ, सुअरी। ऐसे ही डॉग, इसका feminine gender होता है बिच। ऐसे ही मॉन्क, मॉन्क यानी कोई पादरी, कोई महंत, कोई पुजारी, मॉन्क संन्यासी कोई, उस मॉन्क का अपोज, सॉरी अपोजिट नहीं कहेंगे, feminine gender कहेंगे। मॉन्क का feminine gender होता है नन, यानी कोई व्यक्ति, कोई आदमी पुजारी है तो उसे मॉन्क कहते हैं, कोई औरत अगर पुजारी है तो उसे नन कहा जाता है, महंतनी को नन कहा जाता है। किंग, और ऐसे ही किसी राज्य पर जो कोई व्यक्ति राज करता है तो वो किंग कहलाता है, और किसी राज्य के ऊपर कोई औरत राज करती है, शासन करती है तो वो क्वीन कहलाती है, रानी कहलाती है। ऐसे ही कोई व्यक्ति, कोई आदमी, कोई पुरुष जो है, ऐसे ही कोई पुरुष अगर किसी पुरुष की पत्नी मर जाती है तो उसे विडोअर कहते हैं, और किसी स्त्री का, किसी महिला का पति मर जाए तो उसे विडो कहा जाता है। तो विडोअर फीमेल, सॉरी विडोअर जो हो गया masculine gender, widower masculine है, उसका feminine विडो हो गया। ब्राइड ग्रूम दूल्हा, इसका feminine हो गया ब्राइड दुल्हन। जेंटलमैन भद्र पुरुष, इसका feminine हो गया लेडी महिला। लैड, L A D lad यानी लड़का, इसका feminine हो गया lass, L A double S lass, या लेस भी कह सकते हैं, लास, लैड लास। लवर का feminine gender होता है बिलव्ड। विजार्ड का विच। स्टैग हाइंड, स्टैग का हाइंड। पापा, मम्मा, लॉर्ड, लेडी। देखिए पीछे आया जेंटलमैन, जेंटलमैन का feminine gender भी लेडी है। ऐसे ही लॉर्ड, लॉर्ड यानी स्वामी, और इसका feminine gender भी लेडी होता है, लेडी यानी स्वामिनी भी होता है, लेडी यानी महिला भी होता है, स्वामिनी भी होता है। ऐसे ही गाइंडर, गैंडर यानी नरहंस, गैंडर नरहंस, हंस का नाम सुना है, नरहंस, उसको क्या कहते हैं? गैंडर कहते हैं, और मादा हंस को गूज कहा जाता है। तो गैंडर और गूज। ऐसे ही अर्ल, अर्ल यानी सामंत, यानी किसी प्रांत का, किसी जिले का जो शासक होता था, किसी राजा के नीचे जो छोटा राजा होता था उसे अर्ल कहते थे, यानी सामंत कहा जाता था। और सामंत की पत्नी को क्या कहते थे? काउंटेस। तो अर्ल, अर्ल का feminine gender काउंटेस। ऐसे ही ड्रेक यानी नरबतक, ड्रेक यानी क्या होता है? नरबतक। अब तक हमने डक तो सुना है, डक यानी feminine gender, डक माने बतख, लेकिन वो सिर्फ मादा बतख होती है। और डक का masculine gender, डक का masculine gender क्या है? ड्रेक है।
कॉल्ट घोड़े का बछड़ा, और घोड़े की बछड़ी को या बाछी को क्या कहते हैं? फिली। यानी घोड़ी, घोड़े की, घोड़ी की जो छोटी बच्ची होती है, यानी घोड़ी की मादा जो होती है, मा, छोटी मादा घोड़ी है उसको हम फिली कहते हैं, या छोटा मादा नर घोड़ा है उसको कॉल्ट कहते हैं। कॉल्ट यानी घोड़े का बछड़ा या घोड़े का बच्चा, और फिली यानी घोड़े की बच्ची। बक, बक कहते हैं नर खरगोश को, बक यानी नर खरगोश, तो इसका feminine gender डो यानी मादा खरगोश। ऐसे ही बात करें फॉक्स, फॉक्स क्या है? फॉक्स यानी लोमड़। फॉक्स एक masculine gender है। अब तक हम फॉक्स यानी लोमड़ी पढ़ते हैं, हालांकि हम बोलने में इसे लोमड़ी ही यूज करते हैं, लेकिन वो लोमड़ी नर होता है और उसका feminine gender विक्सन होता है। तो फॉक्स का feminine gender होगा विक्सन। फॉक्स masculine है, उसका feminine विक्सन होगा। ऐसे ही ram, R A M ram, इस रैम का feminine gender होता है यू यानी भेड़ी। रैम यानी भेड़ा अर्थात भेड़ का बच्चा, और यू यानी भेड़ी अर्थात भेड़ की बच्ची। हॉर्स घोड़ा, मेयर घोड़ी, प्रिंस राजकुमार, प्रिंसेस राजकुमारी, लॉयन शेर, लॉयनेस शेरनी, पोइट पोइटेस, पोइट यानी कवि, पोइटेस कवयित्री, एयर उत्तराधिकारी, एयरेस उत्तराधिकारिणी, ऑथर लेखक, ऑथरेस लेखिका, बैरन सामंत, बैरनेस सामंत की पत्नी, काउंट सामंत, काउंटेस सामंत की पत्नी। अब काउंट को, सामंत को काउंट भी कहते हैं और सामंत को अर्ल भी कहते हैं, लेकिन उन दोनों का feminine gender सेम है, काउंटेस। ऐसे ही जाइंट, जाइंट यानी राक्षस, जाइंटिस राक्षसनी, होस्ट यानी मेजबान, होस्टेस यानी महिला मेजबान। ऐसे ही ज्यू यहूदी और ज्यूइस यानी यहूदिन, यानी कोई व्यक्ति, कोई पुरुष यहूदी है तो उसको ज्यू कहते हैं और कोई महिला यहूदी है तो उसे ज्यूइस कहते हैं। क्या कहते हैं? ज्यूइस। ऐसे ही मैनेजर यानी प्रबंधक और मैनेजरेस प्रबंधिका, मेयर महापौर, मेयरेस महिला महापौर, पैट्रन संरक्षक, पैट्रोनेस संरक्षिका, पियर सामंत, पियरेस सामंत की पत्नी, प्रीस्ट पुजारी, प्रीस्टेस पुजारिन, प्रॉफिट पैगंबर और प्रॉफिटिस पैगंबरी, शेफर्ड गडरिया, शेफर्डिस गडरियन या गडेरिन, शेफर्ड इन गडेरिया, शेफर्डिस गडेरिन, स्टेवर्ड यानी भंडारी और स्टेवर्डेस, स्टेवर्डेस यानी भंडारिन, इन विस्काउंट यानी अंग्रेजी उपसामंत, अंग्रेजों के अंदर उपसामंत भी हुआ करते थे, उनको विस्काउंट कहा जाता था और, और उनकी जो पत्नियां होती थी या जो उपसामंतनी होती थी यानी जो महिलाएं होती थी उनको विस्काउंटिस कहा जाता था। इसी तरह से एक्टर अभिनेता, एक्ट्रेस अभिनेत्री, मास्टर स्वामी, मिस्ट्रेस स्वामिनी, मास्टर यानी शिक्षक। अब देखो मास्टर, यहाँ पे मास्टर का अगर मीनिंग स्वामी हो तो मिस्ट्रेस यानी स्वामिनी होगा। मास्टर अगर शिक्षक है और महिला शिक्षिका है तो उसे मिस्ट्रेस कहते हैं। मास्टर यदि लड़के को कह रहे हैं तो लड़की को मिस कहेंगे विशेष प्रयोग में। टाइगर बाघ, टाइग्रेस यानी बाघिन, एम्परर यानी सम्राट, एम्प्रेस यानी सम्राज्ञी, बेनिफैक्टर यानी पुरुष दानदाता, यानी कोई पुरुष अगर दान करता है तो उसे बेनिफैक्टर कहते हैं या परोपकारी, और कोई महिला अगर दानदाता है या कोई परोपकारिणी है तो उसे बेनिफैक्ट्रेस कहा जाता है। कंडक्टर यानी पथ प्रदर्शक, बस या ट्रॉम का परिचालक होता है, यानी जो बस में या किसी ट्रॉम में कोई कंडक्ट जो परिचालक लगा होता है उसे कंडक्टर, यानी कोई पुरुष होता है तो उसे कंडक्टर कहते हैं, लेकिन कोई महिला अगर वहां पे परिचालिका है तो उसे कंडक्ट्रेस कहा जाता है। एन्चांटर जादूगर, इसका फेमिनाइन gender एन्चांट्रेस। ऐसे ही फाउंडर संस्थापक, इसका फेमिनाइन फाउंड्रेस संस्थापिका। हंटर शिकारी, हंट्रेस शिकारिन। इंस्ट्रक्टर प्रशिक्षक, इंस्ट्रक्ट्रेस प्रशिक्षिका। नीग्रो यानी हबशी काला व्यक्ति, निग्रेस यानी हबशिन या काली औरत, नीग्रो मतलब काला, हबशी यानी पुरुष, काला पुरुष, और निग्रेस यानी काली औरत, निग्रेस हबशिन। प्रिसेप्टर, प्रिसेप्टर यानी उपदेशक होता है, प्रिसेप्टर यानी उपदेशक, प्रिसेप्ट्रेस उपदेशिका। अब गायक और गायिका, इनको अलग अलग बताने के लिए gender यूज किए जाते हैं। Masculine में सॉन्गस्टर यानी गायक और सॉन्गस्ट्रेस यानी गायिका। टेम्पटर कोई लालच देने वाला, अगर पुरुष है तो उसे टेम्पटर कहते हैं, कोई लालच देने वाली या प्रलोभन देने वाली महिला है तो उसे टेम्पट्रेस कहा जाता है। ऐसे ही दर्जी, अगर पुरुष दर्जी है तो सीमस्टर और महिला दर्जी है तो सीमस्ट्रेस, दर्जिन। ट्रेटर देशद्रोही या धोखेबाज और ट्रेट्रेस यानी धोखेबाज औरत। धोखेबाज औरत को ट्रेट्रेस कहते हैं, धोखेबाज पुरुष को ट्रेटर कहते हैं। वेटर, होटल में जो सेवक होता है उसे वेटर कहते हैं और होटल में जो सेविकाएं होती हैं उनको वेट्रेस कहा जाता है। सामंत के लिए एक और वर्ड यूज होता है ड्यूक, यानी अगर कोई पुरुष सामंत है तो उसके लिए ड्यूक, और ड्यूक का फेमिनाइन gender डचेस होता है, सामंतनी। ऐसे ही मार्क्विस, अगर सामंत को मार्क्विस कहा जाए तो उसका feminine gender होगा मार्क्योनेस।
मार्क्विस यानी सामंत, मार्क्योनेस यानी सामंतनी, ड्यूक मैंने भी सामंत, लेकिन इसका feminine gender डचेस होगा। मर्डरर हत्यारा, यानी कोई पुरुष अगर हत्या करे तो मर्डरर, महिला अगर हत्या करती है तो उसे मर्डरेस कहा जाता है। ऐसे ही पुरुष जादूगर को सॉर्सरर और महिला जादूगरनी को या महिला जादूगर को सॉर्सरेस यानी जादूगरनी। सॉर्सरर जादूगर, सॉर्सरेस जादूगरनी, हीरो अभिनेता या नायक, हीरोइन अभिनेत्री या नायिका, सुल्तान सुल्ताना, एडमिनिस्ट्रेटर यानी प्रशासक और प्रशासिका को एडमिनिस्ट्रेट्रिक्स कहते हैं। एग्जीक्यूटर संपादनकर्ता, संपादन करने वाला यानी व्यक्ति पुरुष, और एग्जीक्यूट्रिस यानी संपादन करने वाली यानी महिला। टेस्टेटर, टेस्टेटर यानी वसीयत करने वाला, यानी कोई पुरुष अगर वसीयत करे तो टेस्टेटर, और कोई महिला वसीयत करती है तो टेस्टेट्रिक्स कहते हैं। सी जेड ए आर, यहाँ पे सी साइलेंट है। जार यानी रूस का सम्राट, जारिना रूस की सम्राज्ञी। ऐसे ही सिग्नोर, सिग्नर इटालियन भाषा में महाशय को क्या कहते हैं? सिग्नर। और इसी इटालियन भाषा में सिग्नोर यानी महाशय का feminine gender सिग्नोरा महाशया। मिल्कमैन ग्वाला, मिल्कमेड ग्वालिन, ग्रैंडफादर दादा, ग्रैंडमदर दादी, लैंडलॉर्ड जमींदार और लैंडलेडी जमींदारिन। लैंडलॉर्ड जमींदार, लैंडलेडी जमींदारिन। वैसे इनके दूसरे अर्थ भी होते हैं, लैंडलॉर्ड यानी मकान मालिक और लैंडलेडी मकान मालकिन, ऐसे भी होता है। पीकॉक मोर, पी हैन मोरनी, ही गॉट बकरा, she got बकरी, ही कैट बिलाव, she cat बिल्ली, ही बेयर रीछ, she bear रीछनी, मैन सर्वेंट नौकर, मेड सर्वेंट नौकरानी, वॉशरमैन धोबी, वॉशरवुमन धोबिन, बुल काफ बछड़ा, काउ काफ बछड़ी, कॉक स्पैरो नर गोरैया चिड़िया और हैन स्पैरो मादा गोरैया चिड़िया। ऐसे ही नर गधे को जैक एस और मादा गधी को या गधी को, गधे को जैक एस और गधी को जैनी एस कहा जाता है। अबॉट गुरुद्वारे का महंत, गुरुद्वारे का कोई महंत अगर पुरुष है तो उसे एबॉट कहते हैं, और गुरुद्वारे की कोई पुरुष महिला अगर महंत है या मठाधिकारिणी है तो उसे एबिस कहते हैं। नर मधुमक्खी को ड्रोन और मादा मधुमक्खी को बी कहा जाता है, यानी ड्रोन masculine gender है और इसका feminine gender बी होता है। ऑक्स बैल, काउ इसका गाय feminine gender. Brother in law यानी साला या बहनोई, इसका feminine gender होगा सिस्टर इन लॉ यानी साली या जेठ सर या सलहज भी कहते हैं। सन इन लॉ दमाद, सन इन लॉ यानी दामाद, डॉटर इन लॉ पुत्रवधु, स्टेपसन सौतेला बेटा, स्टेप डॉटर सौतेली बेटी, स्टेप फादर सौतेला पिता, स्टेप मदर सौतेली माँ, स्टेप ब्रदर सौतेला भाई, स्टेप सिस्टर सौतेली बहन। ये सब एक दूसरे के masculine और feminine gender हैं।
यानी स्टेपसन है तो इसका फेमिनाइन स्टेप डॉटर होता है, स्टेप फादर इसका फेमिनाइन स्टेप मदर होता है, स्टेप ब्रदर इसका फेमिनाइन स्टेप सिस्टर होता है। मैटरनल अंकल यानी मामा, इसका फेमिनाइन gender होगा मैटरनल आंट मामी। मैटरनल ग्रैंडफादर यानी नाना, इसका फेमिनाइन gender मैटरनल ग्रैंडमदर यानी नानी। अडॉप्टेड सन दत्तक पुत्र, अडॉप्टेड सन यानी गोद लिया हुआ बेटा, और इसका फेमिनाइन gender होता है अडॉप्टेड डॉटर। बुलक बाछा, हेफर यानी बाछी। तो हमने इसके लिए पीछे पढ़ा बुलकाफ और काउकाफ, यहाँ पे बुलक और हेफर भी इनको कहा जाता है, यानी बछड़े को बुलक भी कहते हैं और बछड़ी या बछिया को हेफर कहा जाता है। बुलक बाछा, हेफर बछड़ी या बाछी। बक, इसका फेमिनाइन gender होगा डो। बक का फेमिनाइन gender होता है डो। बक यानी नर हिरन, डो यानी मादा हिरन, बक यानी खरगोश भी होता है और डो यानी मादा खरगोश। हार्ट हिरन, रो हिरनी, फ्रायर यानी महंत या सन्यासी, नन यानी महंतनी या सन्यासिन, स्वैन युवा पुरुष या कोई गडरिया या कोई देहाती जो होता है स्वैन कहता है, उसको स्वैन कहते हैं। और कोई देहातिन है या कोई गडरिन है या कोई युवती है उसे निम्फ कहा जाता है, यानी वही गडरिया को स्वेन भी कहते हैं और सेफर्ड भी कहते हैं, और गडेरिन को निम्फ भी कहते हैं और सेफर्डेस भी कहते हैं। एम्बेसडर राजदूत, और इसका फेमिनाइन एम्बेसडरेस राजदूतिन या राजदूत की स्त्री। <clears throat> गवर्नर राज्यपाल, और महिला राज्यपाल हो तो गवर्नेस। इंस्पेक्टर यानी निरीक्षक या पर्यवेक्षक, इंस्पेक्ट्रेस यानी निरीक्षिका या पर्यवेक्षिका। गॉड देवता, गॉडेस देवी, मिस्टर यानी श्रीमान या महाशय, मिसेस यानी श्रीमती या महाशय महाशया। स्कूल मास्टर पाठशाला का अध्यापक यानी विद्यालय के अध्यापक यानी पुरुष को, पुरुष अध्यापक का स्कूल को, विद्यालय का पुरुष अध्यापक होता है उसे स्कूल मास्टर कहते हैं, और विद्यालय की महिला अध्यापिका को या महिला अध्यापक या अध्यापिका को स्कूल मिस्ट्रेस कहा जाता है। तो स्कूल मास्टर का feminine gender school mistress, beggar man का बेगर वुमेन, ग्रेट अंकल यानी असामान्य चाचा, इसका feminine gender great aunt. Merman यानी समुद्री पुरुष या दरियाई पुरुष भी, दरियाई मर्द भी कह सकते हैं, मरमैन, इसका फेमिनाइन gender होगा मरमेड यानी मत्स्य कन्या या मत्स्य औरत यानी दरियाई औरत। प्रोसिक्यूटर यानी अभियोक्ता, और प्रोसिक्यूटर का फेमिनाइन gender होता है प्रोसिक्यूट्रिक्स यानी अभियोग चलाने वाली। वाइसरॉय यानी पुरुष राज्य प्रतिनिधि, राज्य का कोई पुरुष प्रतिनिधि होता है तो उसे वाइसरॉय कहते हैं और राज्य की कोई महिला प्रतिनिधि हो तो उसे वाइस वाइस रेन कहते हैं, वाइसरॉय और वाइस रेन। ऐसे ही भैंसे को ही बफलो, भैंस she buffalo, दूध बेचने वाला डेयरी मैन, दूध बेचने वाली औरत डेयरी मेड, डायरेक्टर संचालक, डायरेक्ट्रेस संचालिका या निर्देशिका, वोटरी यानी भक्त या उपासक, कोई किसी का भक्त या उपासक हो उसे वोटरी कहते हैं और कोई भक्तिन या उपासिका हो तो उसे वोटरेस कहते हैं। बॉयफ्रेंड लड़का दोस्त और गर्लफ्रेंड लड़की दोस्त, चेयरमैन सभापति, चेयरपर्सन महिला सभापति, स्पोक्समैन जो दूसरों के लिए बोलने वाला पुरुष है और स्पोक्स पर्सन जो दूसरों के लिए बोलने वाली महिला है। <clears throat> फादर इन लॉ ससुर, इसका फेमिनाइन मदर इन लॉ। बुलकाफ यानी बाछा, इसका फेमिनाइन gender होगा काउकाफ, बाछी। बुलकाफ काउकाफ पीछे आ चुका है। बुल एलिफेंट यानी हाथी, जो नर हाथी होता है उसे बुल एलिफेंट कहते हैं और जो मादा हथनी होती है, सॉरी जो मादा हाथी या जो हथनी है, हथनी को काउ एलिफेंट कहा जाता है और हाथी को बुल एलिफेंट कहा जाता है। हमने एलिफेंट सब सुना है, एलिफेंट यानी हाथी, लेकिन अब उसका masculine और feminine gender अगर हमें बताना हो तो हम क्या कहेंगे, अगर कोई हाथी है तो उसे बुल एलिफेंट कहेंगे और कोई हथनी है तो उसे काउ एलिफेंट कहेंगे। स्टेट्समैन यानी पुरुष राजनेता या राजनीतिज्ञ और स्टेट्स वुमन महिला राजनीतिज्ञ। इंग्लिशमैन कोई पुरुष अंग्रेज है तो इंग्लिशमैन, कोई महिला अंग्रेज या स्त्री अंग्रेज है तो English woman, Englishman English woman. He rabbit she rabbit यानी नर खरगोश या मादा खरगोश, नर खरगोश का मादा खरगोश। बिली गॉट, बकरे के लिए ही गॉट और she got भी यूज होता है, ऐसे ही बकरे बकरे के लिए ही गॉट भी यूज होता है और बकरी के लिए she got, लेकिन बकरे के लिए बिली गॉट और नैनी गॉट का यूज भी किया जाता है। यानी बकरे का masculine gender बिली गॉट भी होता है, ही गॉट भी होता है। ऐसे ही बकरी का feminine gender she got भी होता है और नैनी गॉट भी होता है। टॉम कैट बिलाव यानी बिल्ली को, बिल्ली को भी अगर हम नर बिला, नर बिल्ली यानी बिलाव और बिल्ली, हमने हमारी भाषा में हिंदी में हम पढ़ते हैं बिलाव और बिल्ली, तो इसके लिए masculine और feminine gender क्या होंगे? ही कैट और she cat तो कहते ही हैं, लेकिन इसके लिए अलग से नाम भी होते हैं। टॉम कैट यानी बिलाव, जो बिलाव होता है उसको टॉम कैट कहा जाता है और जो बिल्ली होती है उसे टैबी कैट कहा जाता है। तो Tom and Tabby, Tom cat और टैबी कैट ये बिल्ली के masculine और feminine gender हैं। ही एप नर लंगूर, she app मादा लंगूर, फिशरमैन पुरुष मछुआरा, फिशर वुमेन मछुआरिन या महिला मछुआरी, ही कैमल ऊंट, she camel ऊँटनी, ही कंगारू नर कंगारू, she kangaroo मादा कंगारू। इसी तरह से ही म्यूल नर खच्चर, ही म्यूल नर खच्चर, she mule मादा खच्चर, ही हेयर यानी नर खरहा और she hair मादा खरहा, ही स्क्वर्ल नर गिलहरी, she squirrel मादा गिलहरी, ही राइनोसेरोस नर गेंडा, शी राइनोसेरोस मादा गेंडा, ही पैंथर नर चीता, she panther मादा चीता, ही माउस नर चूहा, she mouse मादा चूहा। छछुंदर को मॉल कहते हैं, इसका masculine होता है ही, ही मॉल और फेमिनाइन she mall. किसी दुकान मकान का जो मालिक होता है उसे प्रोपराइटर कहते हैं और किसी दुकान मकान की मालकिन या स्वामिनी होती है उसे प्रोपराइट्रेस कहते हैं। तो प्रोपराइटर और प्रोपराइट्रेस। मेल पुरुष, फीमेल स्त्री। स्टीयर युवा बैल, कोई जवान बैल है तो उसे स्टीयर कहते हैं, कोई जवान गाय है तो उसे स्टीयरेस कहते हैं। स्टैलियन ऐसा घोड़ा जिसको बधिया न किया गया हो, यानी जिसको सधाया नहीं गया हो उसे स्टैलियन होता है, यानी जो अड़ियल घोड़ा होता है उसे स्टैलियन कहते हैं। इसका feminine gender होता है मेयर घोड़ी। ही जेब्रा का feminine होगा she zebra. ही पॉनी यानी नर टट्टू और she pony यानी मादा टट्टू, पॉनी टट्टू को कहते हैं। लेपर्ड नर तेंदुआ, इसका feminine gender लेपर्डेस मादा तेंदुआ। ही मंगूज नर नेवला, she mongoose मादा नेवला। ही मंकी नर बंदर, she monkey मादा बंदर। ही चिंपैंजी नर वन मानुष और she chimpanzee मादा वन मानुष। ही शीप भेड़, और इसको she sheep भी कहते हैं, लेकिन इसके लिए दूसरा वर्ड यानी इसका feminine gender ईव भी होता है। ईव यानी रैम का feminine gender ईव हमने पीछे पढ़ा, वैसे ही इसका शीप का भी होता है ईव। ही रैट चूहा, she rat चूहिया। ही हाइना नर लकड़बग्घा, शी हाइना मादा लकड़बग्घा। ही हाउंड यानी नर शिकारी कुत्ता, she hound मादा शिकारी कुत्ता। ही जैकॉल नर सियार और she jackal मादा सियार। ही पॉर्क्यूपाइन नर शाही, she porcupine मादा शाही। ही आउल नर उल्लू, she owl मादा उल्लू। ऑयल मैन तेली और ऑयल वुमन तेलिन। मशीन मैन मशीन चलाने वाला पुरुष, मशीन वुमन मशीन चलाने वाली महिला। बोटमैन यानी मल्लाह और बोट वुमेन यानी मल्लाहिन। नाव खेने वाला पुरुष होता है उसे बोटमैन कहते हैं। नाव खेने वाली महिला यानी feminine gender उसका हो तो वो होता है बोट वुमेन। सेल्समैन, सेल्समैन का सेल्स गर्ल, लेकिन इसके लिए आजकल प्रयोग में या प्रचलन में होता है सेल्स वुमेन भी होता है। गॉड फादर यानी धर्मपिता, गॉड मदर धर्म माता। ट्यूटर निजी शिक्षक, इसका feminine gender होता है गवर्नेस, निजी शिक्षिका। जो निजी शिक्षिकाएं होती हैं उन्हें गवर्नेस कहा जाता है, वो ट्यूटर नहीं होती हैं। और जो निजी शिक्षक होते हैं, जो पुरुष होते हैं, उनको ट्यूटर कहा जाता है। उनका masculine gender ट्यूटर है तो ट्यूटर का feminine gender होता है गवर्नेस। ऐसे ही गवर्नर यानी राज्यपाल, उसका भी feminine gender गवर्नेस ही है, लेकिन दोनों का मीनिंग अलग-अलग परिप्रेक्ष्य में या अलग-अलग रेफरेंस में मीनिंग अलग-अलग होता है।
तो आपने आज जाना कि masculine और feminine gender कौन कौन से हैं, यानी किस noun का masculine gender क्या है, उसका feminine gender क्या है, यानी कौन से वर्ड का masculine वर्ड्स क्या हैं और उन masculine वर्ड्स के feminine वर्ड्स क्या होते हैं, वो हमने आज के इस video में जाना है। इस पार्ट को हम और आगे अगर खींचते हैं, common gender और neuter gender को भी इसी में शामिल करते हैं तो video लंबा हो जाएगा और इसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे कि इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो हम, यानी बचा हुआ जो भाग है इस video का, वो हम आपको अगले कड़ी में दे लेकर आएंगे। Common gender और neuter gender के ऊपर कुछ रूल्स हैं, वो हम आपको अगली कड़ी में समझाने वाले हैं। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन जाने से पहले फिर एक बार कहना चाहूँगा, जो भी चैनल पर आ रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और जिन्होंने अब तक पिछले वीडियोस को नहीं देखा है वो पिछले वीडियोस को ज़रूर देखें, ताकि उन्हें सारे वीडियोस को देखने के बाद टॉपिक जो है वो पूरे ढंग से समझ में आए, अच्छे से वो इसको अपने अंदर ऑब्जर्व कर सकें, अपने अंदर इसको वो डाल सकें, यानी कि उसको टेक it कर सकें, समझ सकें, अच्छे से सारी जो हमारी जो सीरीज़ हमने शुरू कर रखी है उसको पढ़ सकें। तो इसके लिए पिछले वाले वीडियो जो हैं वो उनको भी आप ध्यान से देखें, तभी आपको आगे वाले वीडियोस जो हैं वो अच्छे से समझ में आने वाले हैं। तो इसी के साथ दीजिए इजाज़त, चलते हैं, धन्यवाद।